चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है, ये भी पता चल गया है कि सात चरणों में चुनाव होने जा रहे हैं। लेकिन अब यहाँ पर सवाल ये कि आखिर कौन से राज्य किस चरण में आएँगे और किस तरीके से यहाँ पर चुनाव होगा, तो वो भी पूरी तस्वीर देखिए। ये ये डेटा, इंपॉर्टेंट डेटा हम आपके सामने रख रहे हैं कि आखिर कहां कहां पर चुनाव होना है। तो गुजरात की जो छब्बीस सीटें हैं वहां एक फेज में चुनाव होगा, सात मई की वो तारीख। ये सारे राज्य वो हैं जहां इन एक फेज में चुनाव होना है। फिर उन्नीस अप्रैल को उनतालीस सीटों के लिए तमिलनाडु में चुनाव होगा। इसके बाद आंध्र प्रदेश में तेरह मई को पच्चीस सीटों के लिए चुनाव होना है। छब्बीस अप्रैल की तारीख जब केरल में चुनाव होगा, बीस सीटें वहां पर जहां के लिए मतदान होना है। तेलंगाना की सत्रह सीटों पर तेरह मई को वोट डाले जाएंगे। इसके बाद आती है पंजाब की तेरह सीटें जहां एक जून को चुनाव होगा, मतदान होना है। फिर पच्चीस मई की वो तारीख जब दस सीटें हरियाणा की जहां पर वोट डाले जाएंगे। तो ये वो सारे राज्य हैं जहां एक ही चरण में चुनाव होगा और नतीजे जो होंगे वो चार जून को सामने होंगे। गुजरात, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, केरल, तेलंगाना, पंजाब और हरियाणा, ये तमाम वो राज्य जहां पर एक ही फेज में वोटिंग करा ली जाएगी। और इन तमाम जगहों पर ये तारीखें भी आपके सामने हैं, कितनी सीटों के लिए यहां पर चुनाव होंगे, वोट डाले जाएंगे, इसकी पूरी जानकारी अब से थोड़ी देर पहले ElectionCommission की तरफ से दी गई है। और इन तमाम राज्यों को एक ही फेज में निपटा दिया गया, यानी कि एक तारीख एक फेज और यहां चुनाव होंगे। और साथ ही चार जून को यहां पर जो है वो नतीजे भी सामने होंगे। अब बिहार की चालीस सीटें कहां कहां पर मतदान होगा? बिहार जहां सातों चरणों में चुनाव होना है, उन्नीस अप्रैल जब सात चार सीटों के लिए चुनाव होगा, फिर छब्बीस अप्रैल की तारीख है जहां पर पांच सीटों के लिए मतदान होगा, फिर सात मई को यहां पर वोटिंग होनी है पांच सीटों के लिए, पांच सीटों के लिए यहां पर तेरह मई को भी वोटिंग होगी, फिर बीस मई को भी पांच सीटों के लिए बिहार में मतदान होगा, पच्चीस मई की तारीख जब आठ सीटें और एक जून को भी आठ सीटों के लिए मतदान होगा। तो बिहार की जो चालीस लोकसभा सीटें हैं, सातों चरणों में बिहार में वोटिंग होनी है। इसके साथ ही ये तो बिहार की बात हो गई, अब उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश की अस्सी लोकसभा सीटें और यहां पर भी सातों चरणों में वोटिंग होगी। देखिए आपके सामने तारीखें भी आ गई हैं। उन्नीस अप्रैल को वोट होगी, वोटिंग होगी आठ सीटों के लिए, आठ सीटों के लिए छब्बीस अप्रैल को भी यहां पर वोट डाले जाएंगे। फिर दस सीटों के लिए सात मई की तारीख है और उसके बाद अगली तारीख यहां पर तेरह मई के लिए है जब तेरह सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे उत्तर प्रदेश में। बीस मई को चौदह सीटों के लिए मतदान उत्तर प्रदेश में होना है। पच्चीस मई की तारीख जब चौदह सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे उत्तर प्रदेश में। और फिर आती है एक जून की तारीख, सातवां चरण, जब तेरह सीटों के लिए उत्तर प्रदेश में वोट डाले जाएंगे। और कुछ इसी तरीके से पश्चिम बंगाल में भी सात चरणों में वोट वोट होना है, यानी कि वोटिंग होनी है। और इसके साथ ही यहां पर आपको यह भी बता दें कि बयालीस सीटें हैं, लेकिन कब कब कहां कहां पर मतदान होगा, कितनी सीटें। उन्नीस अप्रैल को तीन सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे, फिर छब्बीस अप्रैल को तीन सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे, फिर आता है इसके बाद चार सीटों के लिए सात मई, तेरह मई, 20 मई, 25 मई और 1 जून, यानी कि सात फेज पश्चिम बंगाल में भी जब मतदान होंगे अलग अलग फेज में, तो चाहे यहाँ पर आपने देखा बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो या फिर पश्चिम बंगाल, ये तीन फेज जहाँ सातों चरणों में चुनाव होगा। रोमाना, ओवर टू you.
बिल्कुल, और पाँच फ़ेज़ में दो राज्य जो चुनाव आयोग की तरफ़ से बताए गए जहाँ पर मतदान होगा, महाराष्ट्र और जम्मू कश्मीर। सातों चरण में तीन राज्यों में चुनाव होगा जिसके नंबर्स अभी शिरीन बता रही थी, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और बिहार। और इस बीच आपको सीधे लेकर चलते हैं, हमारे साथ आशीष इस वक्त मौजूद है न्यूज़ रूम से, जरा जानते हैं आशीष से और क्या डिटेल्स मिल रही है। आशीष, आवाज मिल रही है आशीष आपको मेरी? आशीष कुमार सिंह मुझे लगता है सुन नहीं पा रहे हैं मुझे। मैं नीरज पांडे का रुख करती हूं और जरा जानते हैं नीरज पांडे से कि चुनाव की तारीखों का अब तो ऐलान हो गया है और वैसे ही बीजेपी, एनडीए, कांग्रेस, इंडिया गठबंधन के मुकाबले आगे नजर आ रहा है। अब जबकि चुनाव की तारीखों का ऐलान, पार्टी की रणनीति में क्या तब्दीली, क्या बदलाव होने वाला है नीरज?
देखिए, रणनीति में तब्दीली तो बदलाव का तो अभी पता नहीं चला है, लेकिन एक बात ज़रूर है, जो इनकी रणनीति है कि कोशिश ये है कि 20, 20 यानी कि अगली दो चार दिन में जो सभी सीटें हैं लगभग उन पे काम पूरा कर लिया जाए। माना जा रहा है कल के बाद से अगले दो तीन दिन कंटिन्यू कोर कमेटीज़ की बैठक होंगी और जिन जिन राज्यों की अभी कोर कमेटी बाकी रह गई, जैसे उत्तर प्रदेश की चौबीस सीटें हैं, उड़ीसा अभी पूरा रह गया है, पंजाब की अभी कोर कमेटी हो नहीं पाई है, इन सब राज्यों की जो अभी सीटें बाकी रह गई हैं उन सीटों का काम पूरा कर लिया जाए और बीस के आसपास यानी 20 मार्च के आसपास किसी भी दिन केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हो सकती है। उस बैठक में बची हुई कुछ सीटें, यानी कि अभी तक दो सौ सड़सठ सीटें भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक रिलीज की हैं, तो बची हुई जो सीटें हैं उनको भी रिलीज कर दिया जाए।
जी।
और गठबंधन जहां जहां जिन जिन राज्यों में होना है, खासकर जैसे कहा जा रहा है पंजाब में भी गठबंधन होना है, अभी उड़ीसा में उनका गठबंधन फाइनल नहीं हो पाया है, बिहार में अभी गठबंधन तो हो गया है, सब चीज़ें हो गई हैं, लेकिन ये तस्वीर बिल्कुल ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया कि कौन किस सीट से कहां से चुनाव लड़ेगा। ये सारी चीजें अगले दो से चार दिन में पूरी हो जाएगी। भारतीय जनता पार्टी तैयारियों के मामले में रोमाना मैंने पहले ही कहा कि दूसरी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे करीब दो तीन नहीं चार छः दस कदम आगे हैं, क्योंकि इस मामले में उनका ना सिर्फ ग्राउंड वर्क बल्कि संगठनिक कार्य, इन सब मामलों में भारतीय जनता पार्टी दूसरे दलों से बहुत आगे है।
जी। आप रहिए।
ABP News आपको रखे आगे।